अगर आपका सुर्फ एक रसमलाई खाने का मन कर रहा है तो आप दुकान पिजा के खा लीजे लेकिन अगर आपका मन कर रहा है कि कोठेट साई रसमलाई खानी है तो आप ये पाकेट ज़रूर ट्राइ कर सकते हैं इसमें दो पाकेट्स हैं पाकेट A, पाकेट B तो पाकेट एक को पहले मैंने खूल लिया है और इसमें डाला है मैंने 40 ml milk और साथ में एक चमच की और इसका नगदम चिकना सा डोब बनाना है जब तक आपको लगेगी ये चिकना नहीं हुआ है इसको दोनों हाथ में आप घी लगाएए और इसे ऐसे करके आप डोब बनाएए और इसके पेड़े बना लीजे और 2 लीटर पानी में आपको इसको डिप कर देना है और पका लेना है ऐसे ढखन को आधा रखे और उसके बाद आपको यहाँ पे 2 कप पानी 2 कप चीनी से चाशनी बना लेनी है और इन जो रसमलाई बन गई न फूली-फूली इनको डिप कर देना है उसी चाशनी में अब हम मिल्क बना लेंगे यहाँ पे तो यहाँ मिल्क के लिए पाउडर बी जो पाकेट बी था न वो दे रखा था और यहाँ पीला कलर आया निल पाकेट बी में सब चीज़े पढ़े हैं चीनी भी ऐसा लग रहा है कि मिठा एकी दुकान पर खड़ी हो तिनी अच्छी स्माइब